नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आप अपना बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष ज़रा हटके। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. मित्रों, जीवन हमेशा एक जैसा नहीं रहता है। ग्रह नक्षत्रों के प्रभाव से इस ब्रह्मांड का कोई भी शक्ति बचा नहीं है। हर एक सजीव एक शक्ति पुंज है, उस शक्ति पुंज के आधार पर वो कदम बढ़ाता है। बचना संभव नहीं होता है। आज हम आपको एक प्रयोग ऐसा बताने जा रहे हैं जो प्रयोग एक ऐसे योग की वजह से करना आवश्यक हो जाता है जो आपको भावनात्मक रूप से कमजोर करता है। व्यक्ति भावनाओं से विवश होता है। कहते हैं कि जानवरों के अंदर भी भावनाएं होती हैं। आप सोशल मीडिया में भी अक्सर देखते होंगे जानवरों का, जानवरों पे फिल्में बहुत बनी हैं। हाथी मेरे साथी, एक कौन सी पिक्चर थी, तेरी मेहरबानियाँ, कुत्ते पर है, जैकी श्रॉफ की फिल्म है, हमने देखी है। और भी बहुत सारे हैं। एक परिवार पिक्चर है, मिथुन चक्रवर्ती एक बंदर के साथ घूमते टहलते रहते हैं। तो ऐसी बहुत सारी फिल्में, मतलब जानवर भी भावनाओं से ही संचालित होते हैं। ये भावनाएं कब आपको अंदर से काट कर खोखला कर देती हैं, ये भावनाएं कब आपकी कमजोरी बन जाती हैं, इसका अंदेशा आपको कभी लग ही नहीं सकता है। और जब लगता है अंदेशा, देर हो चुकी होती है। क्या किया जाएगा, कैसे किया जाएगा, क्यों किया जाएगा, कब किया जाएगा, उपाय प्रयोग ये हम लेकर के आए हैं। जब भी आपको लगे, अच्छा पहले कुंडली का योग हम बता देते हैं। जन्मांक में उपस्थित चंद्रमा इसके लिए मोर देन 90% रिस्पॉन्सिबल प्लैनेट है। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा कहीं से भी लग्नेश से संबंध नहीं बनाता, देखिए भावना आ, कैसे आप भावनाओं में कमजोर पड़ते हैं। जैसे आपका लग्न अर्थात आपका व्यक्तित्व, आपकी सोच, आपका लग्न आपका मस्तिष्क, आपका लग्न आपका मुख, आपकी आंख, आपके नाक, आपकी सांसें, आपकी जिह्वा। सोचिए लग्न भाव से कितनी इंद्रियां संचालित हो रही हैं। अभी अभी दिमाग में आ गया, दृश्येंद्रिय, घ्राणेंद्रिय, स्वादेंद्रिय, ये सब इसी से संचालित हो रही हैं। <clears throat> लग्न भाव से। लग्न भाव की विशेषता, लग्न भाव की गहराई, लग्न भाव की पराकाष्ठा, लग्न भाव का चरमोत्कर्ष विलक्षण होता है। यदि आपका लग्नेश कहीं से भी चंद्रमा से सकारात्मक संबंध नहीं बना रहा है तो आप भावनात्मक रूप से इतने कमजोर रहेंगे, आत्महत्या का भी योग इसी से बनता है। सुसाइडल थॉट्स किसी के मन में आते हैं तो यही योग होता है। लग्नेश और चंद्र का संबंध होना अनिवार्य है, वो भी बहुत पॉजिटिव। अब आप कमजोर तो पड़ गए, अब आपके अंदर कमजोरी तो आ गई, करें तो करें क्या, रास्ते कहां से निकालें? तो आइए, गीता में जैसे भगवान कृष्ण ने कहा अर्जुन की विह्वलता को देख करके, सर्वान धर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज। आइए ना कभी एस्ट्रो फ्रेंड के चैनल पर। तो भैया आपके लिए आज हम एक प्रयोग बताएंगे लग्नेश और चंद्रमा का। अब लग्नेश के साथ चंद्रमा को हम कनेक्ट करते हैं। लग्न कहते हैं, लग्न जैसे चंद्र राशि वैसे लग्न राशि। आप लोग अपना अपना लग्न राशि निकाल लीजिएगा। अगर आपका लग्न मेष है तो मेष से लेकर मीन तक हम फटाफट बता देते हैं। वीकनेस, मानसिक कमजोरी को मजबूत करने के लिए ये वही होगा जिसका लग्नेश और चंद्रमा में सकारात्मक संबंध नहीं होगा। मेष राशि वाले मंगल प्रधान है। गुड़ और कच्चा दूध और गंगा जल गाय को हर सोमवार जरूर दिया करिए। वृषभ राशि, शुक्र, शहद और सफेद तिल गौशाला में शुक्रवार के दिन जरूर दिया करिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए धनिया, साबुत धनिया ले लीजिए जो मसाले में पड़ती है, और सरसों का तेल मिक्स करके गौशाला में जरूर दीजिए। कर्क राशि, गंगा जल, कच्चा दूध मिक्स करके गौशाला में जरूर दीजिए। अच्छा, जिसमें दिन ना बताऊं वो किसी भी दिन कर लें। <coughs> सिंह राशि, गेहूं कच्चे दूध में, गेहूं का आटा कच्चे दूध में मिलाकर सात लोइयां बनाकर गौशाला में दे दीजिए। कन्या राशि, पेठे का प्रसाद, पेठा और कच्चा दूध मिक्स करके शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। किसी भी दिन करना है। तुला राशि, शहद, कच्चा दूध मिक्स करके शिवलिंग पे चढ़ा दीजिए। वृश्चिक राशि, लग्नेश से सकारात्मक संबंध नहीं है, शहद और केसर गौशाला में चढ़ा दीजिए। धनु राशि, हल्दी, कच्चा दूध और शहद मिक्स करके किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। मकर राशि, कच्चा दूध, चीनी मिक्स करके किसी गौशाला में चढ़ा दीजिए। कुंभ राशि, शहद, केसर, सरसों का तेल मिक्स करके गौशाला में दे दीजिए। कुंभ राशि, साबुत चना कच्चे दूध में डालकर गौशाला में दे दीजिए। मीन राशि, गेहूं साबुत कच्चा दूध मिक्स करके गौशाला में दे दीजिए। गौशाला माने जहां पर ज़्यादा गायें हों, वैसे आप एक गाय की भी हौद में डाल सकते हैं, कोई बाध्य नहीं है, कोई बंधन नहीं है। इन प्रयोगों के आधार पर आपके साथ एक सकारात्मक ऊर्जा जुड़ेगी जो आपको आगे लेकर के बढ़ती चली जाएगी। बहुत बहुत आभार आपका इस प्यार के लिए। ऐसे ही आगे हमारे साथ अपना स्नेह बनाए रखिएगा। शुभकामनाएं हमारी। नमस्कार, श्री राधे।